अस्सलाम वालेकुम। हमने स्टार्ट किया था डाइजेशन एंड अब्जॉर्प्शन का पोर्शन, जिसमें हमने डाइजेशन में देखा था कि फूड की डाइजेशन में हेल्प करने के लिए बहुत सी हमारे बॉडी के अंदर सिक्रीशंस होती हैं, जूसेस की, ग्लैंड्स की, हार्मोन्स की। तो उनकी सिक्रीशंस की वजह से हमारी बॉडी जो है ईज़िली डाइजेस्ट करती है, यानी कि वो हार्मोन्स जो हैं हमारी बॉडी में डाइजेशन में हेल्प कर रहे होते हैं। तो उन कंटेंट्स में हमने देखे थे saliva, pancreatic juice, gastric juice, all that. तो हमने उनमें से एक कंटेंट ऑलरेडी डिस्कस किया है जो है gastric juice. अब सेकंड कंटेंट जो कि है Pancreatic juice, उसको डिस्कस करते हैं। First of all, pancreatic juice, it is clear solution containing water, inorganic and organic matter. Pancreatic juice के अंदर जो composition है उसकी, उन्होंने बताया उसके अंदर वाटर होता है, इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक मैटर होते हैं। अब इनऑर्गेनिक के अंदर कौन कौन से मैटर्स जो इंक्लूड होंगे, मेनली जो सबसे ज़्यादा क्वांटिटी में मेनली होता है वो हमारे पास एच सी ओ थ्री होता है, ठीक है। और सेकंड पे हमारे पास क्लोरीन के ion, sodium and small amount of phosphate, calcium and magnesium, इसकी क्वांटिटी जो होती है हमारे पास as a inorganic matter pancreatic juice के अंदर प्रेजेंट होती है। ऑर्गेनिक में हमारे पास जो आते हैं उनमें हमारे पास मेनली एंजाइम्स होते हैं सारे, जिनको जो है हम आगे उनके फंक्शंस को और फर्दर डिस्कस करेंगे। मूव करते हैं इसकी pH पे। Pancreatic juice की pH is alkaline. Alkaline means के basic in nature, highly basic होती है। pH eight to eight point three due to high content of H C O three negative. जो एच सी ओ थ्री है हमारे पास, हाइड्रोजन बाइकार्बोनेट है ये, तो ये क्या होता है, इसकी नेचर बेसिक है। तो ये बेसिक होने की वजह से, और हमने कहा है कि इसमें ज़्यादा क्वांटिटी में एच सी ओ थ्री ही प्रेजेंट होता है Pancreatic juice के अंदर, तो it means कि इसकी क्वांटिटी ज़्यादा होने की वजह से Pancreatic juice की जो pH है वो बेसिक होगी। उन्होंने रेंज बताई हुई है एट टू एट पॉइंट थ्री। हम ऑलरेडी भी डिस्कस कर चुके हैं pH की रेंज को, तो उसमें हमारे पास क्या होती है, जो सेवन होती है वो हमारे पास न्यूट्रल होती है, और जैसे जैसे इंक्रीज़ करती है सेवन से तो वो जाती रहती है अल्कलाइन की साइड पे, मतलब कि बेसिक इन नेचर होती जाती है, और जितना कम होगा उतनी ही ज़्यादा उसकी pH क्या होगी, एसिडिक होगी। ये हमारे पास एक स्केल है pH मेजर करने का, तो इधर उन्होंने रेंज बताई एट से एट पॉइंट थ्री, मतलब मोर देन सेवन, यानी कि न्यूट्रल से ज़्यादा है, तो it means कि ये बेसिक इन नेचर होगी। हम इसकी अमाउंट जो secretion हमारी बॉडी में होती है वो ऑलमोस्ट वन पॉइंट टू से one point four litre per day के हिसाब से होती है। ये होगी हमारे पास Pancreatic juice की pH, अमाउंट और composition.
अब हम डिस्कस कर लेते हैं enzymes of pancreatic juice. Pancreatic juice के अंदर 11 टाइप ऑफ एंजाइम्स प्रेजेंट होते हैं, जिनको इजीली याद करने के लिए एक Mnemonic, एक ट्रिक भी हम यूज़ कर चुके हैं, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में होगा कि उस Mnemonic को अगर आप यूज़ करें तो इजीली 11 नेम्स जो हैं वो याद रख सकते हैं। इसमें हम इनके फंक्शंस को देखेंगे। हमारे पास सबसे पहले आ जाता है ट्रिप्सिन। ट्रिप्सिन जो है एक एंजाइम है जो कि Pancreatic juice के अंदर प्रेजेंट होता है। इसका फंक्शन क्या होता है? ट्रिप्सिन जो है जब हमारी बॉडी के अंदर सिक्रीट होता है तो अपनी इनएक्टिव फॉर्म पेप्सिनोजिन की, सॉरी ट्रिप्सिनोजिन की फॉर्म में एक्टिव हो, सिक्रीट होता है। ट्रिप्सिनोजिन जो कि इसकी इनएक्टिव या जाइमोजिन फॉर्म है। हमने टाइप्स ऑफ एंजाइम्स में पढ़ी थी जाइमोजिन क्या होती है, इनएक्टिव फॉर्म होती है। तो इनएक्टिव फॉर्म ट्रिप्सिनोजिन की फॉर्म में सिक्रीट होता है और जो बाहर बाद में जब इसके एक्शन की ज़रूरत होती है, फूड की डाइजेशन होनी होती है, तो ये कन्वर्ट हो जाता है अपनी एक्टिव फॉर्म में जो कि है ट्रिप्सिन। ठीक हो गया। ये एक एंडोपेप्टाइडेज है। कौन सा एंजाइम है? ये एक एंडोपेप्टाइडेज है। एंडोपेप्टाइडेजेस में हमने देखे थे कि वो एंजाइम जो सेंट्रल पेप्टाइड बॉन्ड के ऊपर एक्ट करते हैं उनको बोलते हैं एंडोपेप्टाइडेजेस। प्रोटीन की जब हमने क्लासिफिकेशन, हाइड्रोलाइसिस की क्लासिफिकेशन की थी तो उसमें हमने देखे थे प्रोटीन हाइड्रोलाइजिंग एंजाइम्स, तो उसमें हमने देखे थे कुछ एंडोपेप्टाइडेजेस होते हैं, कुछ एक्सो। एक्सो वो के जो टर्मिनल पे एक्ट कर रहे होते हैं, एंडो वो जो कि पेप्टाइड बॉन्ड पे एक्ट कर रहे होते हैं, इनके उसको ब्रेक करके जो हाइड्रोलिसिस करवा रहे होते हैं। तो ट्रिप्सिन जो है एक एंडोपेप्टाइडेज है। ये इसका फंक्शंस थे। ये एक्सेलरेट करता है ब्लड क्लॉटिंग को, यानी कि ब्लड क्लॉटिंग के अंदर भी एज अ फैक्टर ये वर्क कर रहा होता है ट्रिप्सिन। ये अपनी इनएक्टिव फॉर्म में जो होता है वो होता है। ये इसका एक हो गया। ये इसके हमारे पास मेनली जो है फंक्शंस हो गए ट्रिप्सिन के। रिवाइज़ कर लेते हैं। एक ही अपनी इनएक्टिव फॉर्म ट्रिप्सिनोजिन में एक्टिव, ट्रिप्सिनोजिन में सिक्रीट होता है और अपनी एक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट होता है ट्रिप्सिन में जब इसकी ज़रूरत होती है। दूसरे ये ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प कर रहा होता है। थर्ड पे जो हमने देखा था वो हमने देखा था कि ये जो है एंडोपेप्टाइडेज है, सेंट्रल पेप्टाइड बॉन्ड पे एक्ट कर रहा होता है। सेकंड पे मूव करते हैं जो कि है काइमोट्रिप्सिन। काइमोट्रिप्सिन जो है ये भी अपनी इनएक्टिव फॉर्म जाइमोजिन फॉर्म में सिक्रीट होता है जो कि है काइमोट्रिप्सिनोजिन, और जब डाइजेशन करवानी होती है तब ये अपनी एक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है जो है काइमोट्रिप्सिन। इसका ये एक ये भी एक एंडोपेप्टाइडेज है। ट्रिप्सिन भी, काइमोट्रिप्सिन भी, ये दोनों जो हैं हमारे पास क्या हैं, एंडोपेप्टाइडेजेस हैं, और दोनों अपनी इनएक्टिव फॉर्म, ये ट्रिप्सिनोजिन, ये काइमोट्रिप्सिनोजिन, और जब ज़रूरत होती है तो अपनी ट्रिप्सिन में काइमोट्रिप्सिन में कन्वर्ट हो जाता है। थर्ड भी हमारे पास आता है कार्बोक्सी पॉलीपेप्टाइडेज। ये हमारे पास एक एक्सोपेप्टाइडेज है।
यानी कि टर्मिनल पे एक्ट करने वाला। पेप्टाइड बॉन्ड पे एक्ट करेगा ट्रिप्सिन और काइमोट्रिप्सिन, और कार्बोक्सी कार्बोक्सी पॉलीपेप्टाइडेज है जो वो एक्सोपेप्टाइडेज है, यानी कि वो टर्मिनल पे एक्ट करेगा पॉलीपेप्टाइड चेन्स की, जब हाइड्रोलिसिस हो रही होगी प्रोटीन की हमारी बॉडी में during digestion and absorption of food. इसका यही था। नेक्स्ट पे हमारे पास आता है इलास्टेज। इलास्टेज का फंक्शन होता है हाइड्रोलिसिस करवाना इलास्टिन की, हाइड्रोलिसिस ऑफ इलास्टिन। हमारी बॉडी के अंदर इलास्टिन की हाइड्रोलिसिस करवाना फंक्शन होता है इलास्टेज की। व्हाट इज़ इलास्टिन क्या होता है? इलास्टिन एक प्रोटीन फॉर्मिंग कॉन्स्टिट्यूएंट होता है, स्पेशली एक कनेक्टिव टिश्यू की फॉर्मेशन के लिए, स्पेशली इलास्टिक इलास्टिसिटी जो होती है हमारे टिश्यूज़ के अंदर, तो ऐसे टिश्यूज़ कनेक्टिव टिश्यू के तौर पे ही वर्क कर रहे होते हैं, तो उनकी फॉर्मेशन में ये हेल्प कर रहा होता है इलास्टेज, इलास्टिन सॉरी, तो उसकी हाइड्रोलिसिस करवा रहा होता है इलास्टेज। नेक्स्ट हम मूव करते हैं कोलेजनेसिस पे। ये क्या कर रहा होता है? ये हाइड्रोलिसिस करवा रहा होता है कोलेजन की। कोलेजन जो है एक कंपोनेंट है किसका? कनेक्टिव टिश्यू का ही कंपोनेंट है कोलेजन भी, तो कोलेजनेसिस कोलेजन की हाइड्रोलिसिस करवाएंगे। नेक्स्ट हमारे पास आता है पैंक्रिएटिक लाइपेज। ये पैंक्रिएटिक लाइपेज जो है, लाइपेज ही से पता चल रहा है इनके लिपिड्स, लिपिड्स में हमारे पास क्या होते हैं? ट्राइग्लिसराइड्स होते हैं, तो उनकी हाइड्रोलिसिस करवाएगा ये पैंक्रिएटिक लाइपेज। ये ये इसके अलावा जो है ये एक और वर्क कर रहा होता है, ये एक्ट कर रहा होता है प्रेजेंस ऑफ बाइल सॉल्ट्स पे। जो हमारे पास बाइल सॉल्ट्स होती है उनकी प्रेजेंस पे एक्ट सिर्फ जो है हमारे पास पैंक्रिएटिक लाइपेज ही कर रहा होता है। ये इसके दो फंक्शंस हो गए, ट्राइग्लिसराइड्स की हाइड्रोलिसिस हाइड्रोलिसिस करवाना और एक्ट करना on the presence of bile salts. Next next हमारे पास आता है पैंक्रिएटिक अमाइलेज। ये क्या करता है? आइडेंटिकल होता है सेलिवरी अमाइलेज। जो फंक्शन सेलिवरी अमाइलेज का होता है as it is pancreatic amylase का भी वही फंक्शन होता है। यानी कि ये क्या करता है? कन्वर्ट कर रहा होता है स्टार्च को, ग्लाइकोजन को, डेक्सट्रिन को माल्टोज में। हमने ये चेन पढ़ी थी जब हमने स्टार्ट की थी कार, कार्बोहाइड्रेट हाइड्रोलाइजिंग एंजाइम्स, तो उसमें हमने फंक्शन पढ़ा था सेलिवरी अमाइलेज का। तो उसी तरह सेम पैंक्रिएटिक अमाइलेज पे यही कर रहा होता है। हमारे पास जो ग्लूकोज होती है, जो स्टार्च होती है, उसको किस में कन्वर्ट करवा रहा होता है? माल्टोज के अंदर कन्वर्ट कन्वर्ट करवा रहा होता है। ये हो गया हमारे पास पैंक्रिएटिक अमाइलेज। नेक्स्ट हमारे पास आता है डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिएज। डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिएज, इसके नाम से जाहिर हो रहा है कि डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिएज, जिसमें हमारे पास क्या आते हैं? डीएनएज आते हैं। हमारा न्यूक्लिक एसिड जो है, डीऑक्सी न्यूक्लिक एसिड जो हमारा होता है, जो कि डीएनए है, उसकी हाइड्रोलिसिस करवाएगा।
Got it. Next हमारे पास आता है राइबोन्यूक्लियेज। राइबोन्यूक्लियेज में हमारे पास हमारा कौन सा न्यूक्लियोटाइड आते है, वो हमारे जो आते हैं वो हमारे पास आरएनए होता है। तो राइबोन्यूक्लियेज वो जो कि डी आरएनए की हाइड्रोलिसिस करवाएंगे। सेकेंड लास्ट हमारे पास आता है फॉस्फोलाइपेज ए टू। इसके ये जो है ये फॉस्फोलाइपेज ए टू जो है ये दो कंपोनेंट्स की क्या करवा रहा है, हाइड्रोलिसिस करवा रहा है। उसमें एक हमारे पास होता है सेफालिन एंड द सेकंड जो हमारे पास होता है वो होता है लेसिथिन। सेफालिन और लेसिथिन दो कंपोनेंट की करवा रहे हैं। अब what is cephalin and what is lecithin? Cephalin जो क्या, क्या है, ये हमारे स्पेशल, हमारे जो सेल मेम्ब्रेन्स होती हैं उनके अंदर प्रेजेंट होता है। फॉस्फोलिपिड्स हैं ये, फॉस्फोलिपिड है ये जो कि हम स्पेशली प्रेजेंट होता है सेल मेम्ब्रेन में ऑफ ब्रेन सेल्स, यानी कि हमारे ब्रेन के अंदर जो सेल्स प्रेजेंट होते हैं सेफालिन से पता चलता है कि ब्रेन से रिलेटेड है ये। तो ब्रेन सेल्स की जो हमारे पास सेल मेम्ब्रेन होगी उनके अंदर जो फॉस्फोलिपिड का कंपोनेंट्स होते हैं वो सेफालिन्स होते हैं। और जो लेसिथिन है, ये लेसिथिन जो है ये हमारे पास क्या है, ये एक yellowish brownish group fatty acid का ग्रुप होता है। येलोइश ब्राउनिश उसकी अपीयरेंस के हिसाब से कहते हैं कि इसका अपीयर इस तरह होता है और ये फैटी एसिड का ग्रुप होता है जो कि दोनों के साथ अब, अ, मतलब कि दोनों मतलब अट्रैक्ट कर सकता है, बोथ वाटर सॉल्यूबल भी और फैटी सॉल्यूबल भी, यानी कि उन दोनों कंपाउंड्स को क्या कर सकता है, ये अट्रैक्ट कर सकता है लेसिथिन। ये हो गए हमारे पास फॉस्फोलाइपेज ए टू के फंक्शंस और सेफालिन और लेसिथिन क्या होता है हमने देख लिया। अब लास्ट में हमारे पास जो आता है वो आता है कोलेस्ट्रॉल ईस्टर हाइड्रोलेज। इसके नाम से ही जाहिर हो रहा है कि कोलेस्ट्रॉल के ईस्टर की हाइड्रोलिसिस करवाएगा ये। कोलेस्ट्रॉल ईस्टर हाइड्रोलेज जो है हमारे पास कोलेस्ट्रॉल ईस्टर की हाइड्रोलिसिस करवाएगा। ये हो गए हमारे पास इलेवन एंजाइम्स। इनको याद इजीली याद रखने के लिए हमारे पास Mnemonic ट्रिक है जिस जो हमें ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं पहली वीडियो में, तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में, और उनके फंक्शंस हमने आज देख लिए हैं। इनके नाम से इनके फंक्शंस को इजीली याद रख सकते हैं हम। अब नेक्स्ट मूव करेंगे हम इसकी रेगुलेशन पे। देख लेते हैं regulation of pancreatic juice secretion, यानी कि रेगुलेशन जब हो, अ, हमारे जो बॉडी के अंदर Pancreatic juice की सिक्रीशन होती है तो उसमें रेगुलेशन किस तरह किन किन फैक्टर्स की वजह से आती हैं। दो टाइप्स होती हैं रेगुलेशन की हमारे पास। एक हमारे पास होती है neurogenic and the second one humoral. ठीक है, ये हमारे पास दो टाइप्स हैं regulation of pancreatic juice secretion. अगर हम बात करें न्यूरोजेनिक रेगुलेशन की तो उसके अंदर हमारे पास जो होती है दो टाइप्स होती हैं, यानी कि कुछ दो, दो फैक्टर्स जो इन्वॉल्व होते हैं इंक्रीज़ करने में उसकी सिक्रीशन को, और दो फैक्टर इन्वॉल्व होते हैं उसकी इनहिबिशन में। अब कौन से दो फैक्टर कर रहे होते हैं न्यूरोजेनिक के अंदर Pancreatic juice की सिक्रीशन को ज़्यादा, हम वो देख लेते हैं। उसमें एक हमारे पास आता है पैरासिम्पैथेटिक स्टिमुलेशन और जो सेकंड हमारे पास आता है वो vago sorry stretching of fundus. Parasympathetic stimulation और stretching of fundus. Parasympathetic stimulation जो होती है पेंक्रियाज की, यानी कि in the case of rest, एक सिंपैथेटिक होती है, एक पैरासिम्पैथेटिक, हम पहले भी इसको डिस्कस कर चुके हैं। Sympathetic fight and flight action में और रेस्ट के केस में हमारे पास पैरासिम्पैथेटिक, तो उस केस में Pancreatic Pancreatic juice की secretion बढ़ेगी। और एक स्ट्रेचिंग ऑफ फंडस, फंडस जो है स्टमक का पार्ट है, एक मेन पार्ट है स्टमक का, तो जब उसकी स्ट्रेचिंग होती है तो उस केस में भी Pancreatic juice की secretion जो है वो ज़्यादा हो जाती है। ये दो हो गई उसकी रेगुलेशन में इंक्रीज़ करने में न्यूरोजेनिक के अंदर। और जो इनहिबिशन करवाते हैं वो हमारे पास सिंपैथेटिक, जब फ्लाइट एंड फाइट एक्शन आता है ना तो हमारी डाइजेशन कम हो जाती है, स्टॉप हो जाती है, इनहिबिट होती है, तो Pancreatic juice की secretion उस केस में क्या होती है, कम होती है, उसी वजह से हमारी डाइजेशन भी रुकती है। और दूसरी हमारे sympathetic stimulation, the second one vagotomy. Vagotomy, what is vagotomy? Vagotomy वो होता है जब रिमूवल हो जाती है किसी भी पार्ट की या कंप्लीट वेगस नर्व की किसी वजह से, तो सर्जरी के थ्रू भी हो सकती है किसी भी तरह, तो उस केस में उसको वेगोटोमी कहते हैं। तो जब वो होती है तो उस केस में इनहिबिशन जो है, डाइजेशन इनहिबिशन होती है। और किस तरह होती है, क्योंकि Pancreatic juice जो है उसको इनहिबिट कर देता है वो, ठीक है। ये दो हो गए हमारे पास इनहिबिशन, सिंपैथेटिक यानी कि जब हमारा फाइट एंड फ्लाइट एक्शन होता है उस केस में इनहिबिशन हो जाती है, और दूसरा वेगोटोमी के। ये हो गए हमारे पास न्यूरोजेनिक रेगुलेशन। सेकंड भी हमारे पास आती है ह्यूमोरल, यानी कि हॉर्मोन्स के बेस पे। हमारे पास दो तरह के हॉर्मोन्स होते हैं, secretin and the second one is cholecystokinin pancreozymin. ये दोनों हेल्प कर रहे होते हैं ह्यूमोरल यानी कि हॉर्मोन्स है ना ये, तो ये secretion कर रहे होते हैं। किस तरह करते हैं, सिक्रेटिन का फंक्शन क्या होता है, ये क्या करता है, ये किस केस में जैसे ही फूड एंटर करती है स्मॉल इंटेस्टाइन में, स्टमक के बाद स्मॉल इंटेस्टाइन में एंटर होगी तो क्या होगा, first part of small intestine जो कि ड्यूडेनम है उसमें इस हार्मोन की secretion स्टार्ट हो जाएगी और ये क्या करेगा, इनहिबिट करेगा प्रीवियस गैस्ट्रिक फेज जो होती है, gastric juice जहाँ पे सिक्रीट हो रहा था उसको इनहिबिट कर देगा। ठीक हो गया, ये सिक्रेटिन का फंक्शन है। और कॉलिसिस्टोकाइनिन ये भी यही करता है, ये क्या करवाता है, कॉज करता है कॉन्ट्रैक्शन ऑफ गॉल ब्लैडर, जिसकी वजह से जो है वो Pancreatic juice जो है उसकी secretion स्टार्ट होती है और पहली फेज जो होती है वो क्या होती है, स्टॉप हो जाती है। ये थे हॉर्मोन्स के हिसाब से।